Hey, what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में फिर से मैं आप सभी लोगों को एक नए LOAN एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखाने जा रहा हूं। गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइस मैं कोशिश करता हूं कि मैं जब भी वीडियो बनाऊं तो जो भी मेरा नया वीडियो डले उसमें एक नया LOAN एप्लीकेशन का मैं रिव्यू करूं, दोबारा से वो पुराना LOAN एप्लीकेशन मैं रिपीट ना करूं। कभी कभार मैं पहले रिपीट कर देता था ताकि जिन लोगों से छूट गया है, जो वीडियो नहीं देख पाए हैं, वो दूसरे वीडियो में देख लें। लेकिन गाइज अब रिपीट नहीं करूंगा, जो भी मेरी वीडियो आएगी सब में नया नया लेटेस्ट LOAN एप्लीकेशन होगा, जिसके बारे में मैं पहले कभी अपने यूट्यूब चैनल पे बताया ही नहीं हूं। Okay so guys make sure आप चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। साथ ही में गाइज LOAN लेने से पहले कुछ बातों का जरूर ध्यान रखिएगा। अगर आप LOAN का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से LOAN का ईएमआई चुका सकते हो, तभी LOAN के लिए अप्लाई करना, तभी LOAN लेना। सही में कोई इमरजेंसी होगा, पैसों की जरूरत होगी तभी LOAN लेना। और कोई भी LOAN एप्लीकेशन अगर आपको LOAN देने से पहले आपसे एक भी रुपया मांगे, प्रोसेसिंग फीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पे तो बिल्कुल मत देना। ओके, चलिए दोस्तों अब मैं फटाफट से आपको इस LOAN एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखा देता हूं, दिखा देता हूं कौन सा है ये LOAN एप्लीकेशन, कैसे आपको लेना है LOAN, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। प्ले स्टोर में लेके चलता हूं आपको सीधे, पहले प्ले स्टोर पे चलते हैं फिर LOAN के बारे में जान लेते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं रिलीज डेट इस एप्लीकेशन का, तो यहाँ पे देख लीजिए 30 जून, ठीक है, 30 जून 2023 को ये एप्लीकेशन रिलीज हुआ है। काफ़ी नया एप्लीकेशन है, मैं आपको पहले ही इसीलिए दिखा दे रहा हूँ कि भाई देख लो नया LOAN एप्लीकेशन है, कभी ये मत सोचना कि पुराना है। लेकिन वीडियो छोड़ के मत जाना गाइस, क्योंकि कैसे LOAN मिलेगा, कुछ तरीका होता है LOAN लेने का, आपको मैं बताऊंगा। लोकेशन अदर सब चीज़ का परमिशन ले रहा है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है गाइस, क्योंकि ये कुछ करेगा नहीं। कॉन्टैक्ट लिस्ट का यहाँ पे आप देख सकते हो, कहीं भी परमिशन आपसे नहीं मांगा है। एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है 100%। अगर कॉन्टैक्ट लिस्ट का परमिशन ये अदर जो लिखा हुआ है इसमें अगर कॉन्टैक्ट लिस्ट का परमिशन मांग भी लिया तो गाइस कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, आपका कुछ भी करेगा नहीं डाटा का मिस यूज। बाकी instant personal loan up to 25 lakhs, मतलब ये आपको 25 लाख रुपए तक का LOAN दे देगा with quick disbursal and paperless process. Quick disbursal and paperless process है, कोई भी पेपर वाला काम नहीं है। ओके, काफ़ी बढ़िया और बड़ा LOAN एप्लीकेशन है। गाइज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे अगर देखा जाए तो मिनिमम LOAN आपको 50,000 से शुरू होता है। ये एप्लीकेशन 50,000 से शुरू करता है LOAN देना, 25 लाख रुपए तक का मैक्सिमम देता है। Annual percentage interest rate APR 11.99% minimum है और मैक्सिमम 23.99% का है। बहुत बहुत मुझे कम लगा इंटरेस्ट रेट, कुछ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट नहीं है, क्योंकि गाइस बाकी अदर में अगर आप देखोगे तो आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा किसी और LOAN एप्लीकेशन में। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे देख लीजिए मिनिमम 0% है, मैक्सिमम 6% है। यहाँ पे टेन्योर मिनिमम 12 महीना, मैक्सिमम 60 महीने का है। डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड, यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में आपको क्या देना होगा वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको देखिए गाइस इतना ज़्यादा LOAN दे रहा है तो यहाँ पे आपसे लेगा एम्प्लॉयमेंट प्रूफ, जो जिसमें आपका ऑफिस का आइडेंटिटी कार्ड आप लगा सकते हो, पे स्लिप लगा सकते हो, तीन महीने का सैलरी स्लिप, छः महीने का bank statement दे सकते हो। ओके, अगर आपको छोटा मोटा LOAN लेना है पचास हज़ार से एक लाख रुपए के अंदर अंदर, तो आप एक बार LOAN के लिए अप्लाई करके देख सकते हो। हो सकता है आपसे ये bank statement सिर्फ ले, सैलरी स्लिप ना ले, ठीक है, ऐसा हो सकता है। तो आप एक बार LOAN के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना, कोई ऐसा नहीं है कि आपसे ले ही लेगा, सैलरी स्लिप इसको चाहिए ही चाहिए, ऐसा कोई भी इसमें ज़रूरी नहीं है। बाकी यहाँ पे गाइस देख लीजिए, यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल दे के समझाया है कि भैया अगर आपको यहाँ से बीस लाख रुपए तक का LOAN मिलता है तो अड़तालीस महीने के लिए मिलेगा। ओके, बाकी इतना आपका इंटरेस्ट रेट आएगा thirteen point four nine percent, processing fees इतना लगेगा, इतना आपके बैंक में डिस्बर्स किया जाएगा, इतना आपका हर महीना ई एम आई आएगा, इतना आपको टोटल रिपेमेंट करना है। टोटल अड़तालीस महीने में इतना इंटरेस्ट रेट आप दे रहे हो कंपनी को। PERSONAL LOAN एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर हम देखें तो इंडियन सिटीजन आप होने चाहिए, आपकी उम्र इक्कीस साल से लेकर साठ साल के अंदर अंदर होनी चाहिए, आप सैलरीड होने चाहिए, आपकी मिनिमम सैलरी पच्चीस हज़ार पर मंथ होनी चाहिए, वर्क एक्सपीरियंस एक साल का आपका होना चाहिए। और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलेंगे, यहाँ पे गाइस देख सकते हो इनके एनबीएफसी का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। ओके, एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है तो सारे बड़े सिटीज़ में LOAN देती ही होगी, बट एक बार आप LOAN के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना आपके सिटी में LOAN देती है कि नहीं देती है। Instant personal loan up to twenty five lakhs, hundred percent online loan application है, कोई भी यहाँ पे फालतू का कोई भी चार्ज नहीं आपको देना है। मिनिमम टेन्योर बारह महीना, मैक्सिमम साठ महीना। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलेंगे, एप्लीकेशन से LOAN के लिए कैसे अप्लाई करना है आपको, तो एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, मोबाइल नंबर डालना, ओटीपी आएगा वो डालना, Aadhaar card PAN card selfie डाल के LOAN के लिए अप्लाई कर देना, employment ID, bank statement, salary slip डाल के। ओके, बाकी गाइस यहाँ पे हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे एलिजिबिलिटी मैं आपको बता दिया, PERSONAL LOAN यहाँ पे आपको मिल जाएगा ईजिली। थोड़ा सा और नीचे चलेंगे, इनका मेल है, कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई भी दिक्कत आए इनके मेल पे संपर्क कर सकते हो। यहाँ पे देख लो गाइज, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे मंडे टू सैटरडे आप संपर्क कर सकते हो। बाकी यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर पे भी संपर्क कर सकते हो। ऐप परमिशन मैं आपको बता दिया, रिलीज डेट आपको मैं बता दिया। अब मैं आपको इस एप्लीकेशन का नाम बता देता हूँ। एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। जिसको भी बड़ा LOAN चाहिए वो इस एप्लीकेशन से LOAN के लिए जाए। जो ठीक ठाक कमाता है, अब जो दस हज़ार पंद्रह हज़ार महीने का कमा रहा है वो पचास हज़ार का LOAN यहाँ पे मिनिमम आपको मिलेगा, दस पाँच हज़ार का तो मिलेगा नहीं। तो पचास हज़ार का ई एम आई ही आपका आ जाएगा आठ हज़ार नौ हज़ार छः महीने का। तो गाइज़ मैं यही बोलूँगा कि बिल्कुल भी जो कम कमाता है दस पंद्रह हज़ार रुपये उसके लिए LOAN एप्लीकेशन नहीं है। जिसको बड़ा कुछ करना है, कोई बिजनेस करना है, या फिर वो सैलरीड है या पहले से सेल्फ एम्प्लॉय है, कुछ ना कुछ कर रहा है। मान लो गाइज आप बिजनेस नहीं करते हो, ये एप्लीकेशन तो सिर्फ सैलरीड को LOAN देती है, लेकिन आप अपने आप को सैलरीड दिखा सकते हो। मान लो किसी बिजनेस को आप कर रहे हो, उस बिजनेस को बड़ा करने के लिए आपको इस एप्लीकेशन से और LOAN चाहिए और आपका मंथली ट्रांजेक्शन बैंक का लगभग पचास हज़ार है हर महीना, तो आपको ईजिली अपने आप को सैलरीड दिखा के आप LOAN के लिए अप्लाई कर सकते हो। एक दो पेपर इधर उधर से जुगाड़ करके आप लगा सकते हो। जैसे मान लो सैलरी स्लिप नहीं है तो वो तो खुद से भी बन सकता है, लेकिन इलीगल काम है वो सब करना मत। लेकिन अगर सही में कोई बहुत इमरजेंसी है तो आप वो भी चीज़ कर सकते हो, क्योंकि थोड़ा बहुत तो दिमाग लगाना पड़ेगा अगर LOAN लेना है तो।
बाकी एम्प्लॉयमेंट आईडी वो भी बन जाता है, कोई उसमें भी बहुत बड़ा दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन ये है कि ये लोग उसको अगर क्रॉस वेरिफिकेशन किए आपके एम्प्लॉयमेंट आईडी और सैलरी स्लिप का, तो हमेशा के लिए आपको रिजेक्ट कर देंगे, कभी भी आपको ज़िंदगी में LOAN नहीं देंगे। तो रिस्क ले सकते हो तो थोड़ा बहुत आप डुप्लीकेट भी लगा के LOAN के लिए अप्लाई कर सकते हो। रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो जो सैलरीड है, पच्चीस हज़ार पर मंथ की सैलरी है, वही LOAN के लिए अप्लाई करे। अब इसका नाम बता देता हूँ। अगर आप सैलरीड नहीं हो, आप कोई इनकम ही नहीं करते हो और आपको LOAN चाहिए, तो उसके लिए भी एक एप्लीकेशन मैं बता देता हूँ। पहले इसका नाम जानिए। इसका नाम है S M F G India credit instant loan, S M F G India credit instant loan, insta loan. Three point nine की रेटिंग है, टेन के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। थ्री पॉइंट नाइन की रेटिंग है, टेन के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। अब आप बोलोगे गाइस कि सर आप इससे पहले भी इसके बारे में बताए हो, तो गाइस मैं बताया हूँ, बट ये एप्लीकेशन नहीं था, वो एप्लीकेशन था ये वाला S M F G India credit, ठीक है, S M F G India credit, ये मतलब अलग अलग दो एप्लीकेशन है। ओके, तो ये एप्लीकेशन था, ये जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ ये अलग एप्लीकेशन है, ठीक है, ये अलग है, वो अलग था, नाम थोड़ा मिलता जुलता है लेकिन अलग अलग एप्लीकेशन है। हो सकता है एक ही कंपनी के ये दोनों एप्लीकेशन हो, ठीक है, हो सकता है एक ही कंपनी के ये दोनों एप्लीकेशन हो। बाकी गाइज यहाँ से सी ऑल रिव्यूज़ करके आप रिव्यूज़ वगैरह पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, ऐसे यहाँ से सी ऑल रिव्यूज़ हो जाएगा, देन आप LOAN के लिए अप्लाई करना। बाकी गाइज एक और LOAN एप्लीकेशन है, अगर आपको LOAN इससे ना मिले तो उससे डेफिनेटली आपको LOAN मिल जाएगा, उसका नाम है Truebalance. Truebalance एप्लीकेशन का लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से अगर Truebalance एप्लीकेशन डाउनलोड करके LOAN के लिए अप्लाई करते हो तो काफ़ी ज़्यादा चांस रहेगा आपको LOAN मिलने का। Truebalance एप्लीकेशन में गाइस दो तरीके के LOAN मिलते हैं, एक लेवल अप LOAN, एक कैश LOAN. अगर आप कैश LOAN लोगे तो हो सकता है वहाँ पे आपको bank statement देना पड़े, क्योंकि Truebalance एप्लीकेशन आपको स्टार्टिंग में ही कैश LOAN ज़्यादा ऑफर करता है, दैट्स वाई आपसे bank statement लेता है। अगर आपके पास bank statement नहीं है तो आप Truebalance एप्लीकेशन का दूसरा वाला LOAN ले सकते हो, ठीक है, जो लेवल अप LOAN होता है। लेवल अप LOAN आपको स्टार्टिंग में कम मिलेगा, लेकिन गाइस जैसे जैसे आप LOAN का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा। टोटली ग्यारह लेवल होते हैं गाइस। जैसे ही आप ग्यारहवें लेवल पे पहुंचते हो मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का LOAN आपको Truebalance एप्लीकेशन दे देता है। और Truebalance एप्लीकेशन में अगर आपका थोड़ा बहुत सिबिल स्कोर कम है, थोड़ा बहुत खराब है, फिर भी आपको LOAN दे देता है। लेकिन हाँ, बहुत ज़्यादा सिबिल कम है, बहुत ज़्यादा खराब है, तब तो LOAN नहीं देगा। थोड़ा बहुत कम है, थोड़ा बहुत खराब है तो डेफिनेटली आपको LOAN दे देगा। सो गाइस लिंक है Truebalance एप्लीकेशन का मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड करो, LOAN के लिए अप्लाई करो। अगर आपको LOAN चाहिए तो छोटा मोटा LOAN आपको सिर्फ आपके आधार कार्ड पैन कार्ड से मिल जाएगा, लेवल अप LOAN. बाकी थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है Truebalance एप्लीकेशन का, बट गाइस आपको LOAN बहुत जल्दी दे देता है। सो गाइस यही था आज के इस वीडियो में। आई होप गाइस आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।